Good morning friends, warm welcome all of you our new session Jharkhand के झारखंड भौगोलिक परिदृश्य और साथ में झारखंड में कृषि व्यवस्था के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो प्रिय दोस्तों, इस सीरीज को चालू करते हैं, इसे ध्यानपूर्वक देखें। स्वर्णरेखा नदी जो कि झारखंड में बहती है, जो एक स्वतंत्र जो एक स्वतंत्र नदी है और अंतिम में ये बंगाल की खाड़ी में जाकर समा जाती है। स्वर्णरेखा परियोजना झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, ये तीनों ही राज्यों में चलती है। झारखंड में बहने वाली सोन नदी जो कि बरसाती नदी नहीं है। बात करते हैं रांची स्थित रांची पठार का मध्य भाग जो कि उत्तरी कोयल नदी का उद्गम स्थल है। हुंडरू जलप्रपात जो कि रांची के पठार में अवस्थित है। हुंडरू जलप्रपात स्वर्णरेखा नदी पर स्थित है। हुंडरू जल विद्युत गृह स्वर्णरेखा नदी योजना के अंतर्गत आता है। तो हमने तीन बातें देखा हुंडरू जलप्रपात से संबंधित। पहली कि ये रांची के पठार में अवस्थित है, दूसरी कि हुंडरू जलप्रपात जो है स्वर्णरेखा नदी पर स्थित है, तीसरी बात हम लोगों ने जाना कि हुंडरू जल विद्युत गृह जो कि स्वर्णरेखा नदी घाटी योजना के अंतर्गत आता है। फिर इसी कड़ी में आगे हम लोग देखेंगे दामोदर नदी। दामोदर नदी के बारे में। दामोदर नदी जो कि झारखंड की सबसे बड़ी व सबसे लंबी नदी में काउंट किया जाता है। दामोदर नदी झारखंड का जो कि सबसे प्रदूषित नदी भी माना जाता है। ब्राह्मणी नदी जो कि दुमका जिले के दुधवा पहाड़ी से होकर निकलती है। दामोदर नदी चूल्हा पानी टोरी लातेहार से निकलती है। दामोदर नदी की बाढ़ के कारण उसे बंगाल का शोक भी कहा जाता है। दामोदर नदी जो कि झारखंड की सबसे लंबी नदी है और ये लगभग 290 किलोमीटर लंबी है। तो हमने चार से पांच बातें दामोदर नदी के बारे में जाना। सबसे पहली बात एक बार रिवीजन के तौर पर कि दामोदर नदी झारखंड की सबसे बड़ी व सबसे लंबी नदी है। दूसरी बात हमने जाना कि दामोदर नदी जो कि झारखंड का सबसे प्रदूषित नदी भी है। तीसरी बात हमने जाना कि ब्राह्मणी नदी जो कि दुमका जिले के दुधवा पहाड़ी से होकर निकलती है। चौथी बात हमने जाना कि दामोदर नदी जो कि चूल्हा पानी ला, टोरी लातेहार से निकलती है। दामोदर नदी की बाढ़ के कारण उसे बंगाल में बंगाल का शोक के नाम से भी जाना जाता है। दामोदर नदी जो कि झारखंड की सबसे लंबी नदी है, इसकी लंबाई लगभग 290 किलोमीटर के आसपास है।
बात करते हैं सकरी नदी, जो कि छोटा नागपुर पठार के छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। फल्गु नदी की मुख्य धारा का नाम निरंजना या लीलाजन है। यह छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। आगे बात करते हैं फल्गु नदी के बारे में। फल्गु नदी की मुख्य धारा का नाम निरंजना है। निरंजना है या इसे लीलाजन भी कहते हैं। यह छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। जमशेदपुर स्वर्णरेखा एवं खरकाई नदी के केंद्र पर अवस्थित है या कह सकते हैं किनारे में स्थित है। झारखंड में गंगा नदी जो कि साहेबगंज से ज़िले से होकर गुजरती है। शंख नदी का उद्गम स्थल गुमला ज़िले में है। डीमना डैम जो कि स्वर्ण रेखा नदी पर ही स्थित है। गुमरो एवं एरो जो कि ब्राह्मणी नदी की सहायक नदियाँ हैं। छोटा नागपुर के पठार की रचना जो कि रचना परिवर्तित चट्टानों से हुई है, आग्नेय शैल चट्टानों से हुई है। झारखंड राज्य की भूगर्भिक संरचना में आर्कियन ग्रेनाइट, नीस एवं धारवाड़ की धारवाड़ की चट्टानें प्राचीनतम है। झारखंड के प्रमुख कोयला निक्षेप का निर्माण गोंडवाना श्रेणी की चट्टानों से हुई है। गोंडवाना श्रेणी की चट्टानों से हुई है। बात करते हैं झारखंड का सबसे ऊँचा भूभाग भूभाग जो कि पाट क्षेत्र में स्थित है। झारखंड का सबसे ऊँचा भूभाग पाट क्षेत्र में स्थित है। झारखंड में ऊँची भूमि को टाण के नाम से भी जाना जाता है। झारखंड में सबसे जो निचली भूमि होता है उसे दोना कहा जाता है। बात करते हैं राजमहल के बारे में, तो राजमहल क्षेत्र के गुंबद नुमा पहाड़ियों को डोंगरी कहा जाता है। अर्थात राजमहल का जो गुंबद नुमा पहाड़ी होता है उसे क्या कहा जाता है? डोंगरी कहा जाता है। उसी तरह से जो नुकीला पहाड़ियाँ होता है उसे टोंगरी कहा जाता है। झारखंड राज्य का सर्वोच्च अगर शिखर का बात करें तो सामवेद शिखर या इसे ही पारसनाथ शिखर के नाम से जाना जाता है। पश्चिमी सिंहभूम जिला झारखंड का सबसे अधिक वन वाला जिला है। ये परीक्षा में पूछा जाता है कि सबसे अधिक वन भूमि वाला जिला कौन है, तो सही आंसर होगा पश्चिमी सिंहभूम जिला। झारखंड का चतरा जिला सर्वाधिक वन घनत्व वाला जिला है। आगे बात करते हैं घाघ, आगे बात करते हैं देवघर, आगे बात करते हैं देवघर के बारे में।
देवघर जिला जो कि बाबा बैजनाथ धाम के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। तो देवघर जिला झारखंड का सबसे कम भूमि वाला जिला है जिला है। इसको ऐसे याद रखें कि देवभूमि होने के कारण वहाँ का सारा जंगल कट छट के शहर बन चुका है। बात करते हैं नेतरहाट के बारे में, जो कि सबसे झारखंड का ठंडा स्थल माना गया है। ये परीक्षा के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है। जमशेदपुर झारखंड का सबसे गर्म स्थल है, परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। हजारीबाग का सूरजकुंड झारखंड का सबसे ज़्यादा गर्म पानी का सोता है, जिसका तापमान 88 सेंटीग्रेड या तो फ़ारेनहाइट में 190 डिग्री फ़ारेनहाइट कह सकते हैं, जो कि हजारीबाग का से 30 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। झारखंड में वर्षा जो कि दक्षिण पश्चिमी मानसून की वजह से होती है। पारसनाथ की पहाड़ी की सबसे ऊँची चोटी को सामवेद शिखर कहा जाता है। हुंडरू जलप्रपात के अगर बारे में बात करें तो ये रांची में अवस्थित है। हुंडरू जलप्रपात जो कि स्वर्णरेखा नदी पर स्थित है। आगे बात करते हैं हुंडरू जलप्रपात स्वर्णरेखा परियोजना जो कि स्वर्णरेखा परियोजना जो कि झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा का संयुक्त परियोजना है। पारसनाथ की पहाड़ी गिरिडीह गिरिडीह के पठार का ही हिस्सा है। पारसनाथ की पहाड़ी क्या सबसे चोटी, सबसे ऊँची सबसे ऊँची चोटी को सामवेद शिखर कहा जाता है। झारखंड में छः प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती है, जिसमें से लाल मिट्टी राज्य की सर्व, सर्वप्रमुख मिट्टी है, जो कि जो कि छोटा नागपुर के लगभग नब्बे प्रतिशत क्षेत्र में लाल मिट्टी पाई जाती है। बात करते हैं काली मिट्टी के बारे में तो काली मिट्टी बेसाल्ट सेल से बनती है, जो कि राजमहल के पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है। यहाँ धान एवं चने की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त माना गया है। लाल लेटे सॉरी, लाल लेटेराइट मिट्टी जो कि रांची के पश्चिमी क्षेत्र में, पलामू के दक्षिणी क्षेत्र, संथाल परगना के क्षेत्र में पाई जाती है। आगे बात करते हैं अभ्रक मूलक। अभ्रक मूलक के बारे में बात करते हैं, जो कि कोडरमा, मांडू, बड़का गांवा, झुमरी तिलैया आदि में पाई जाती है। रेतीली मिट्टी हजारीबाग के पूर्व व धनबाद में यह मिट्टी पाई जाती है, जो कि मोटे अनाज के लिए, मोटे अनाज के लिए रेतीली मिट्टी उपयुक्त माना गया है। जलोढ़ मिट्टी के बारे में बात करते हैं तो ये संथाल परगना के उत्तरी मुहाने पर यह मिट्टी पाई जाती है, जो धान की खेती के लिए उपयुक्त है। छोटा नागपुर का प्रवेश द्वार चतरा को कहा जाता है। ये परीक्षा के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है। झारखंड के गुमला ज़िले के मध्य, गुमला ज़िले को मध्य प्रदेश और उड़ीसा का प्रवेश द्वार कहते हैं। गुमला ज़िले को एमपी और उड़ीसा का प्रवेश द्वार कहा जाता है। छोटा नागपुर की रानी नेतरहाट को कहा जाता है। झारखंड का शिमला, जो कि रांची को कहा जाता है। आगे बात करते हैं कलुआ पहाड़। कलुआ पहाड़ की चोटी को आकाश लोचन कहते हैं। बात करते हैं आईने अकबरी। आईने अकबरी के बारे में बात करते हैं, जो कि आईने अकबरी में लोहरदगा का उल्लेख कीमत लोहरदगा के रूप में हुआ है। झारखंड में सर्वाधिक जो सो आर्कियन सेल पाया जाता है। सोन घाटी में विद्यान विद्यान चल सम, विद्यान समूह की चट्टानें मिलती है। सिलुरियन कल्प के बाद डेविना कल्प आता है। हिमालय क्षेत्र हिमालय क्षेत्र के जीव पारसनाथ पहाड़ में मिले हैं। हिमालयन क्षेत्र के जीव जो कि पारसनाथ पहाड़ के जीव से मिलते जुलते हैं। राज्य में पारसनाथ शिखर का समुद्र तल से ऊंचाई जो लगभग तेरह सौ पैंसठ मीटर के आसपास है। राज्य में पाट क्षेत्र जो कि रांची के पठार से मिलता जुलता है। पारसनाथ की पहाड़ी जो कि गिरिडीह के पठार का हिस्सा है। झारखंड में सर्वाधिक आर्कियन सेल की चट्टानें पाई जाती है। आगे बात करते हैं राजमहल ट्रेप की औसत ऊंचाई जो कि लगभग 400 मीटर के आसपास है। आगे बात करते हैं राजमहल जो कि ट्रेप बेसाल्ट चट्टानों से निर्मित है। छोटा नागपुर पठार जो कि प्रायद्वीपीय पठार का भाग है। झारखंड की नवीनतम भौतिक संरचना राजमहल ट्रेप है। राजमहल ट्रेप का सृजन जेरोसिक काल में हुआ था। दामोदर घाटी जो कि एक तरह का भ्रांस घाटी है। बात करते हैं विद्या विद्यान चट्टानी समूह होने का एकमात्र स्थान सोन घाटी है। अब आगे बात करते हैं झारखंड कृषि से संबंधित। बात करते हैं झारखंड कृषि से संबंधित। झारखंड में आजीविका का मुख्य स्रोत कृषि है। झारखंड में कृषि कुल भूमि का अड़तीस लाख हेक्टेयर के आसपास है। दोन भूमि जो कि धान की खेती के लिए अधिक उपयुक्त माना गया है। झारखंड में शुद्ध बोया गया क्षेत्र लगभग अठारह दशमलव जीरो सात लाख हेक्टेयर के आसपास होता है, जिसमें से सिंचित भूमि की अगर बात करें तो वन पॉइंट नाइन फाइव लाख के लाख हेक्टेयर होता है। झारखंड राज्य की, झारखंड राज्य की मुख्य फसल धान है।
झारखंड में मुख्य तौर पर अगहनी फ़सल की खेती की जाती है। गेहूँ रबी रबी फ़सल का झारखंड में प्रमुख स्थान है। आगे बात करते हैं लौह उत्पादन में झारखंड। लौह उत्पादन में झारखंड का भारत में प्रथम स्थान है। ये परीक्षा के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण है। आगे बात करते हैं धान, खरीफा फ़सल का झारखंड में मुख्य स्थान है। भारत में कुल लौह उत्पादन का 50 प्रतिशत जो कि झारखंड में उत्पादन होता है। 50 प्रतिशत झारखंड में उत्पादन होता है। झारखंड में आम आम फल को अमृत फल भी कहा जाता है। भारत के कुल तसर उत्पादन का 60 प्रतिशत हिस्सा जो सो झारखंड में होता है। भारत के कुल तसर उत्पादन का लगभग 60 प्रतिशत हिस्सा जो कि झारखंड में होता है। राज्य में कुल क्षेत्रफल, राज्य में कुल क्षेत्रफल में वन का प्रतिशत जो है उनतीस पॉइंट नाइन फाइव प्रतिशत के आसपास है। अगर वन भूमि क्षेत्रफल का बात करें तो तेईस हज़ार चार सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर के आसपास है। झारखंड के सकल घरेलू उत्पादन में वन क्षेत्र का वन पॉइंट फाइव फ़ीसदी हिस्सा है। आगे बात करते हैं झारखंड के सकल घेर झारखंड के सकल घरेलू उत्पाद में वन क्षेत्र का लगभग 1.5 हिस्सा है। झारखंड में चावल, झारखंड में चावल अनुसंधान केंद्र जो कि हजारीबाग जिला में स्थित है। मुख्यमंत्री जनवन योजना के तहत वृक्षारोपण का न्यूनतम सीमा एक एकड़ और अधिकतम सीमा पचास एकड़ माना गया है। झारखंड का कुल कृषि क्षेत्रफल जो है चालीस प्रतिशत के आसपास है, पर एक फसली कृषि कहा जाता है। कहने का मतलब है कि झारखंड में आ, साल में एक बार बारिश के मौसम में खेती होता है, जो कुल कृषि का लगभग चालीस प्रतिशत हिस्सा होता है। झारखंड का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की बात करें तो बिरसा कृषि बिरसा कृषि विश्वविद्यालय जो कि रांची में स्थित है। कृषि में झारखंड का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र उत्तरी पूर्वी सीमांत कृषि प्रदेश है। राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र में से 24 प्रतिशत भाग सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है। झारखंड में सिंचाई के लिए कुआँ संसाधन का प्रयोग सर्वाधिक किया जाता है, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण भी है। रेतीली मिट्टी हजारीबाग के पूर्व व धनबाद में यह मिट्टी पाई जाती है, जो मोटे अनाज के लिए उपयुक्त मानी जाती है। बात करते हैं जलोढ़ मिट्टी के बारे में, तो जलोढ़ मिट्टी जो कि जलोढ़ मिट्टी मुख्यतः संथाल परगना के उत्तरी मुहाने पर यह मिट्टी पाई जाती है, जो धान एवं गेहूँ की खेती के लिए उपयुक्त है। काली मिट्टी जो कि बेसाल्ट सेल्स बेसाल्ट सेल से बनती है।
जो कि राजमहल के पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है। धान एवं चने की खेती के लिए यह अधिक उपयुक्त है।